आत्मा के निश्चय से। जब आप गुरु के पास आते हो और गुरु आपको आपका स्वरूप लखाता है तो अहंकार लय होता है। अहंकार माना ही है अहम का आकार और आकार का अहम। जैसे ये आकार है ना शरीर, इसका आप अहम करते हो, मैं करते हो इसकी, यही अहंकार है। अब ये अहंकार लय कैसे होगा? जब हम अपने आत्मा के निश्चय में आएंगे। ये सब जो कर्तापना, भोक्तापना, होनापना, ये तो इस अहंकार की सब ब्रांचेज हैं। पहले मैं हूं तभी तो मैं करता हूं, कर्ता भाव तो बाद में आया ना। पहले हम स्वयं को मानते हैं, फिर हम स्वयं को करने वाला मानते हैं, भोगने वाला मानते हैं। लेकिन शुरुआत कहाँ से है? शुरुआत है अपने को देह मानने से। जो अपने को शरीर करके जानता है वो अहंकार में है, और कोई अहंकार हो ना हो। जैसे दादा भगवान के पास एक औरत आई थी, कहती है दादाजी आप रोज अहंकार की बात करते हो, लेकिन मेरे को तो ना पति है, ना बच्चा है, ना धन है, ना घर है, ना मैं पढ़ी लिखी, ना मैं खूबसूरत, मुझे किस चीज़ का अहंकार होगा? मुझे तो किसी चीज़ का अहंकार है ही नहीं। <clears throat> दादाजी बोलते हैं तू तो है, बस यही अहंकार है। जब तू है तो तू इन चीज़ों का अभिमान करने लगता है ना। पर पहली बात क्या है? तू है, तू अपने को जानता है कि मैं हूं, यहीं से तो अहंकार शुरू होता है। होनापना, जब आप ईश्वर के सिवाय अपनी हस्ती मानते हो, आप ये जानते हो कि I am Mister so and so, I am Mrs so and so, यही अहंकार है। और इस अहंकार की निवृत्ति सिर्फ आत्मनिश्चय से पॉसिबल है, और कोई उपाय भी नहीं है। जो अपने स्वरूप को जानेगा वो इस अहंकार से छूट जाएगा। जो स्वयं को नहीं जानता है, आत्मनिश्चय नहीं करता है, वो अहंकार से नहीं छूटेगा।
कभी आप सोचते हो मैं फलाने अभिमान से छूटूं, फलाने अभिमान से छूटूं, मालिकपना ना दिखाऊं, होशियारी ना करूं, ये ना करूं, लेकिन जब तक ये मैं रहेगी <clears throat> किसी ना किसी चीज के साथ जुड़ जाएगी। जैसे आपने घर में देखा होगा, खूंटे होते थे पहले पुराने ज़माने में, <clears throat> दीवार में नहीं लकड़ी के इतने बड़े बड़े खूंटे होते थे। तब ये इनका फैशन नहीं था जो आजकल आपकी वो आ गई है ना, क्या कहते हो दरवाजे के पीछे लगाते हैं खूंटी, तब ये खूंटियां नहीं होती थी, वो कीले होते थे सबके घर में, यहाँ तक कि बैठक में भी लगे रहते थे ड्राइंग रूम में। क्यों, बाबा बुढ़ा आएगा तो छतरी टांगेगा वो इस पे, है ना। तो ये जो कीले से होते थे उस पे कुछ ना कुछ टंगा रहता था, वो कभी सुना ही नहीं रहता था। इसी तरह से जब तू है, तू ये जानता है मैं हूं, तो फिर तू कोई ना कोई, कोई ना कोई बात से अपने को जोड़ के अहंकार कर ही लेगा। जब तक जानते हो मैं हूं, तब तक तुम अभिमान से नहीं छूट सकते हो। और अभिमान दोनों तरह से होता है। कई बार देखो, कई लोगों के पास बाहर से कहने में गरीबी होती है, लेकिन वो उसमें भी बड़े एटीट्यूड वाले होते हैं। आप हेल्प करना चाहो, प्यार करना चाहो, रिसीव नहीं करते हो। तो ये होना पना ही तो है अंदर। <clears throat> ज़रूरी थोड़ी है कि कोई चीज़ होती है, कोई गुण होता है तो इंसान उसका ही अभिमान करता है। उसका होना पना कोई भी रूप ले लेता है। बस इस होने पने को हमें गुम करते जाना है। जो बनके बैठे हैं इसको इनकार करना है। बाकी तो स्वरूप बता दिए। अब अष्टावक्र गीता में बोल दिया, कर्तापन कारी हर सर पे, जो सबके गले में पड़ा है और डस के बैठा है। कि मतलब हर व्यक्ति अपने आप को कर्ता भोक्ता जानता है। गुरु नानक साहब ने स्वरूप लिखा दिया इस अहंकार का कि जब लग जाने मैं कुछ करता, तब लग गर्भजून में फिरता। जब यह जाने मुझते कुछ होए, तब इसको सुख नहीं कोई।
एक रूप बता दिया कि पहले आप अपनी हस्ती मानते हो, अहंकार करते हो, उसके बाद फिर आप कर्ता बन जाते हो, भोक्ता बन जाते हो। लेकिन जड़ को निवारण करो। मान लो आप अभी बोलते हो मैं करता हूं, फिर ज्ञान सुन लेते हो, अब कहते हो मैं नहीं करता हूं। संत साधुओं को देखो, जितना हठ एक गृहस्थी व्यक्ति को है, ये कर्म मुझे ही करना है, कर्म में आसक्ति है, उनकी ना करने में भी उतनी ही आसक्ति है। मैं करता हूं ये अभिमान है, तो मैं नहीं करता हूं ये भी अभिमान है, दोनों अहंकार है। आप लोग सोचते हो खाली मैं करता हूं यही अहंकार होता है, नहीं, मैं नहीं करता हूं ये भी अपने आप में एक अहंकार है। ज्ञानी की स्थिति क्या है? ना करने में ना ना करने में, क्योंकि मैं कहीं बीच में आता ही नहीं हूं। गुण गुणों में वरत रहे हैं, इंद्रियां अपने अपने विषयों में वरत रही हैं। होना होगा हो जाएगा, नहीं होना होगा नहीं भी हो जाएगा। ज्ञानी को हठ नहीं होना चाहिए। अब अगर आप सिर्फ इसी को अहंकार मानोगे, करता हूं, फिर आप नहीं करता हूं के भी अहंकार में आओगे। अब वो वस्त्र की बात ले लो, भाई सन्यासी कहता है मैं तो गेरुआ ही पहनूंगा, ये भी तो आ सकती है। जो पहना दे भगवान शरीर को ठीक है, जब तू शरीर ही नहीं है तो फिर तू शरीर की मैं क्यों करते हो? पर अपने आप को शरीर जानते हो, फिर किसी ना किसी हठ में आ जाते हो। जहां हठ है वहां अहंकार है। बड़ी सीधी बात तो ये है, आपको अंदर का होना पना छोड़ना है, हौकच नहीं। आपको इस निश्चय में आना है। जब तक तू है तब तक सारे ही भाव जीवित हैं। जब तक तू है सारी सृष्टि बनी हुई है। जब तू नहीं है तब बात बन जाती है।
छूटना है अहमता से। अहमता ममता करता, पहले पहल आया अहमता, मैं हूं, फिर आ गई ममता। क्योंकि जब तू जानते हो मैं हूं, फिर मेरा जरूर बनाओगे, फिर कर्तव्य बोध हो जाएंगे, उसके लिए बन जाओगे कर्ता। तो अहमता ममता कर्ता, शुरुआत कहां से हुई? अहमता से, आपके होने पने से। गुरु का जो वार होता है वो हमारे इस अहंकार पर होता है, होने पने के। शुरुआत होने पने से होती है, उसके बाद नाना प्रकार के अहंकार हमको घेर लेते हैं। अगर हम शुरुआती को खत्म नहीं करेंगे तो बात खराब हो जाएगी। अब देखो, एक छोटी सी बात है, सब हम मानते आए मैं अज्ञानी, मैं जीव, मैं गंदा, मैं बंदा। अब SATSANG में आके एक बार सारे गुणों का अहंकार जागता है। जागता है नहीं जागता है? पहले कहते थे मैं अज्ञानी, अब अंदर वाला तो बोलता है मैं ज्ञानी। बाहर से चाहे लोगों को बोलो तुम्हारी चरण धूल फलाना टीरा, लेकिन मन बकवास छोड़ता है। इसको एहसास था ना मैं अज्ञानी, अब इसको पूरा एहसास है मैं ज्ञानी। इसको गवाने में फिर मेहनत लगती है। आप फील करके देखो, अज्ञान के हठ तो छोड़े, लेकिन जो ज्ञान के हठ आ गए हैं ना, इनको फिर आत्म निश्चय से बार बार गवाना पड़ता है। तो दोनों अहंकार हो गए कि नहीं हो गए? पहले कहते थे मैं गंदा, अब कहते हो मैं बहुत श्रेष्ठ। पहले कहते थे मैं पापी, अब कहते हो मैं निष्कामी SATSANG करता हूं। पहले कहते थे मैं जीव, अब चाहे ब्रह्म अनुभव में आया नहीं आया, पर मैं ब्रह्म। पता ये भी नहीं है कि शरीर की मैं कोई ब्रह्म बना डाला है। आत्मा किस चिड़िया का नाम है अनुभव नहीं हुआ, लेकिन मैं ब्रह्म, मैं ऐसा, मैं ऐसा, मैं वही की वही, जुड़ गए सात विशेषण। अब पहले इन चीजों में हठ, अब सद्गुणों में हठ, निर्गुण ब्रह्म तो उसके बाद अनुभव में आता है। निर्गुण ब्रह्म की अनुभूति हो रही है।
निर्गुण ब्रह्म कहां पर है? जहां मैं भी नहीं है। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है तो मैं नहीं। क्यों कहते हैं पाप पुण्य गुण अवगुण सब तेरे अर्पण। ये सब शरीर के धर्म हैं और ये सब धर्म कर्म ईश्वर अर्पण करके जब अंतःकरण पूरा खाली होता है तब अपने स्वरूप का अनुभव होता है। स्वरूप कैसे अनुभव में आए? जो चार ज्ञान के गुण हम लोग सुन लेते हैं, कई बार हम सोचते हैं शायद यही आत्मा का लक्षण है। आत्मा का लक्षण ये नहीं है। आत्मा है निर्गुण निराकार, रूप ना रेख ना रंग कुछ, त्रैगुण ते प्रभ भिन्न, तिसे बुझाए नानका जिसो वे सुप्रसन्न। अब रूप रंग रेख तो उसके साथ लागू ही नहीं है, हम कैसे लागू कर सकते हैं? विचार करके देखो। जितना भी गुण की भी बात आती है, सारे गुण ईश्वर के हैं क्योंकि ईश्वर से उत्पन्न हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो निर्गुण है। कमल कीचड़ में पैदा हो रहा है, उसके बावजूद कमल को न्यारा निर्लेप जाना जाता है, है ही न्यारा वो। इसी तरह से सब गुण मुझसे उत्पन्न होते हुए भी मैं किसी गुण में नहीं हूं। सब भूत प्राणी मुझ में स्थित होते हुए भी मैं किसी में नहीं हूं। अब अनुभव की बात तो ये है ना, तो जब आप शरीर का अध्यास इसके गुण अवगुण सहित छोड़ते हो, ना मुझ में गुण ना अवगुण ना विकार ना बातें, कुछ भी नहीं, सारे आवरण हटाते जाओ तो अपने स्वरूप तक जाके पहुंचते हो। तब ये भेद खुलता है, who am आई, मैं कौन हूं। ये भेद तब खुलता है जब आप अपने आप को जानते हो, वरना नहीं। अदरवाइज आप थोड़ी थोड़ी डंडियां काट के और सोचते रहते हो शायद काम बन गया। अगर पेड़ की जड़ ना काटोगे तो डंडियां काट लो, पत्ते काट लो, थोड़े दिन बाद पेड़ तो फिर हरा भरा है।
हम सोचते हैं चलो मैं ये अहंकार मिटा दूं, ये अहंकार गवा दूं, मैं तो है। पहले ना मुझे बड़ा अहंकार था धन का, अब नहीं है। कौन कह रहा है नहीं है? विचार करो। और जब तक मैं नहीं जाती, अहंकार किसी चीज का नहीं जाता। अहंकार तब जाता है जब मैं जाती है, वरना कुछ समय के लिए दब जाता है। नजर आता है जैसे दब गया, लेकिन भीतर रहता है। सियाणप का अहंकार, जानने का अहंकार, बुद्धि बहुत चलती है, हर बात में चलती है। अपने आप को ही सियाणा मानना, अपने आप को ही श्रेष्ठ मानना, अपने आप को होशियार मानना, बहुत चलती है बुद्धि, हर तरह से चलती है। होना पना ही तो है। आज कोई तुम्हें भेज दे ना SATSANG बताने, समझो हम कहें आज हम नहीं आ रहे हैं, काम है, शरीर ठीक नहीं है, किसी को भेज दें SATSANG बताने, तुम उसकी भी चार गलतियां ढूंढ लोगे। ये तो सही बताया, ये तो गलत बताया, ऐसे तो बोलना चाहिए, ऐसे बहस मारोगे उसके साथ भी, इंसल्ट भी करने में बाज नहीं आओगे। तो ये सब अहंकार नहीं है तो क्या है? क्या सिद्ध करना चाहते हो? आत्मा तो स्वयं सिद्ध है, सिद्ध क्या करना? हर एक अपने अनुभव से बात कर रहा, लेकिन अहंकार है। जब भीतर अहंकार रहता है तो किसी को रिसीव भी नहीं करने देता। अब आप बाहर से बोलो मैं बड़ा नम्र हूं, कई लोगों के मुंह में ही जबान नहीं होती, बोलेंगे तो हैं हैं करना पड़ता है, लेकिन अंदर तो अहंकार इतना गुमान भरा पड़ा, नस नस में अहंकार है, वो नहीं जाता। किसी का कोई SATSANG से जुड़ा हुआ हो, कहीं कोई पुराने दादी पर दादी कोई सुनते, हमारे तो फलाने SATSANG करते थे, उनकी तो ये रहनी, उनका तो फलाना, उनका तो टीरा, ये नया गुमान, उसको भी सहो भाई बैठ के बकवास सुनो सारी। तू अपने को जानने आया है, यहाँ पे हमको इंट्रोडक्शन देने आया दुनिया भर की। ये भी तो एक मोह भी होता है, अहंकार भी होता है। मेरे वाला, उसकी बड़ी स्थिति, उसका गुरु को पता है, तुम्हें पता है। गुरु ने सर्टिफिकेट दिया किसी को, अगला गुरु के अंडर मरा हुआ है, गुरु को तो पता ही नहीं हुआ है कहां कहां नहीं।
लेकिन नहीं, हमारा है फलाना बहुत अच्छा है, बहुत ऐसा है, बहुत, मरो जाके उसके मुंह में। ये भी अभिमान है। श्रेष्ठता कोई एक तरह की है। मान लो पति अच्छे ओहदे पर है, पत्नी ऐसी ही फुंडती फिरती है, मेरे ये फलाने के पिए हैं, मेरे ये फलाने के ये हैं, हम क्या करें? अभिमान। जड़ चीजों का तुम्हें अहंकार, चेतन प्राणियों के संग तुम्हें अहंकार। किस चीज का अहंकार इंसान नहीं करता? सब रियलाइज करता रहता है अंदर अंदर, ये अच्छा, ये बुरा, ये ऐसा, ये वैसा, सब अंदर रियलाइज होता रहता है। सियाणप का अहंकार, अभी नाम ले दें किसी का, फलाने की मेहनत, फलाने ने ये किया, ना जी आप हैं, यहाँ भी आप हैं, यहाँ तो पता चलता है मैं हूं। क्योंकि जब आते हो ना अपनी ऐंठ में, जब बोलते हो चीख चीख के, जब करते हो ऑर्डर, आप होते हैं यहाँ पे, उस टाइम तो मैं होता हूँ। अहंकार के तो बड़े सारे रूप हैं। अब कौन कौन सा रूप गवाओगे? कभी इंस्पेक्शन होती थी ना, समझो क्लास में इंस्पेक्शन है कॉपी की, तो बच्चे कई नई कॉपी बनाते थे तब, क्यों? किस किस पन्ने को ठीक करें। टीचर्स ही बताते थे कई बच्चों को, तुम ऐसे करो 4 दिन है, दिन रात मेहनत करके नई कॉपी बना दो इंस्पेक्शन के लिए, मैं कर दूंगी, चेक डेट्स डाल दूंगी। भाई क्यों मैडम ऐसा कर रही हो, कौन कौन सा पेज ठीक करोगे, सारा पेज ही खराब है तुम्हारा, पूरी कॉपी बेकार है। तो आप भी अगर रिपेयर करने की सोचोगे, कौन कौन सा पेज रिपेयर करोगे? गुरु कहता है जड़ से होने पने से इनकार कर दो। दादा भगवान ने इलाज बताया, मुकर जाओ और दिवाला निकाल दो। लोग हैरान हो गए, दादाजी क्या कहते हो, मुकर जाओ दिवाला निकाल दो। बोला मुकर जाओ कि मैं पैदा हुआ हूं, यहीं से मुकरना शुरू करो, क्योंकि मानते हो मैं पैदा हुआ हूं, मैं यहीं से शुरू हो गई। उसके बाद तेरी सृष्टि बन गई, माता पिता ये वो फलाने ढिकने सब शुरू हो गए। मुकर जाओ मैं हूं, काम खत्म। और दिवाला निकाल दो, मेरा भी कुछ नहीं है। जब तक मैं हूं तब तक मेरा है, जब मैं नहीं हूं तो मेरा भी कुछ नहीं है। काम खत्म करो। होना पना बंधन है, पर हो कछ नहीं, ये मुक्ति है। एक दृष्टांत बहुत पुराना हम लोगों का चलता था कि एक बार एक किसान मर गया। जब उसका सब खत्म हो गया, क्रियाक्रम वगैरह, उसका बेटा गया गांव के साहूकार के पास, भाई हमारे पिताजी ने क्या क्या लेन देन किया, हमने कितना आपका देना है, थोड़ा हिसाब निकालो। साहूकार ने हिसाब निकाला तो बहुत ज्यादा उठाया हुआ उसका पैसा, ब्याज, भाई लाखों में रकम बन गई है। अब क्या करें, फंस गया बड़ी बुरी तरह से। पैर पकड़ने लगा, एक एक रकम बड़ी है। साहूकार के पैर पकड़ने लगा, कोई एक रकम तो काट दो इसमें से, इतना मेरे पे दया करो, एक रकम काट दो। सारा पेज भरा हुआ है रकम से, इस समय 25,000 लिया, इस समय 50,000 लिया, इस समय 70,000 लिया, इसका ब्याज इतना लग गया, कोई एक रकम काट दो। सेठ भी बैठा था मौज में, उसके हाथ में कलम दे के कहता है, ले जो लाइन तेरे को काटनी है काट दे, चल तेरा बाप मर गया, मैं इतना कर सकता हूं। लड़का इतना होशियार था, ऊपर लिखा था उसके बाप का नाम और नीचे खाता था, उसने बाप का नाम ही काट दिया। तू नहीं कहा एक काट दे कोई भी लाइन, मैंने काट दी, नाम कट गया तो खाता कैसा। दादा भगवान ने सबको बोला, एक एक कर्म से पीछा नहीं छुड़ा पाओगे, मुश्किल है। कर्मों की गति पीछा करेगी, कर्मों की गति न्यारी भी बहुत है, हाथ नहीं आएगी। तो क्या करो, अपना होना पना ही कैंसिल कर दो। ये कलम तुम्हारे हाथ में दी है भगवान ने, चाहो कुछ कर्मों का हिसाब करो, कुछ कर्मों को काटो, पर जिसने होना पना अस्वीकार कर दिया उसका सारा पेज खत्म हो गया। मिटा दे अपनी हस्ती को, अस्वीकार कर दो। मैं हूं इस बात को इनकार कर दियो, सारी बातों से बच जाओगे। और जब तक जानोगे मैं हूं, तब तक बंधन तुम्हारा गुरु भी नहीं काट पाएगा। ये भी सच है। अगर कोई अंदर से अपना अहम ना गंवा पाए तो उसका बंधन गुरु भी नहीं काट सकता है। भगवान बोलते थे अहंकार तुम्हारा इतना जबरा है कि उसके आगे गुरु ही खुद को झुका देता है। नम्रता करके प्रेम करके कहता है चलो जी आगे। तुम्हारा अहंकार जब देखता है ना बहुत सिर चढ़ा हुआ है, गुरु भी पंगा नहीं लेता, वो अपने आप को झुका के निकल जाता है। किसी अहंकारी व्यक्ति के मुंह कौन लगे। जब कोई रिसीव ही नहीं करता, कोई समझता ही नहीं है, तो उससे बात करने का भी कोई फायदा नहीं है। गुरु भी नहीं तुम्हारे अहंकार को झेल सकता। हाँ, पर तुम गवाने पे आ जाओ इस अहंकार को, बराबर गुरु तुम्हारी मदद भी कर सकता है और तुम्हें आनंद स्वरूप में भी ला सकता है। पर पहली पहली शर्त है तुम मिटने को तैयार हो, तुम अपने नाम को मिटाने को तैयार हो, गवाने को तैयार हो, बुद्धि हारने को तैयार हो, समर्पण करने को तैयार हो। बातों से तो इंसान बहुत सारी बातें कर लेता है, मेन बात है अपने आप को पूरी तरह से भगवान के हवाले करता है। उपाधि आती है अंदर से। कितने लोग हैं SATSANG आना चाहते हैं, उपाधि आ जाती है। दुनिया में इज्जत मिली हुई है, मान मिला हुआ है, कितने लोग कीर्तन वीर्तन करते हैं, प्रधान हैं, ज्ञान तो आपका बड़ा अच्छा लगता है, सच में हम तो टलियां ही बजाते रह गए, आ जाओ, मुश्किल लगता है। संगत भी मेरी है ना, बच्चे तेरे नहीं है, संगत तेरी है, छाती पे रख के ले जाओगे। मतलब साफ साफ समझ आ रहा है मेरा उद्धार नहीं हो रहा इस बात में, तो भी फंसे पड़े। उपाधि हर जगह उपाधि बना ली है, हर चीज को प्रेफरेंस देते हैं माया में। उपाधि, पति हूं ना, पत्नी के प्रति धर्म है, सेठ हूं ना, फलाना काम मेरा है। उपाधि बहुत बड़ी, तो ये उपाधि बाधक बनी पड़ी है। कई SATSANG करते, छोटी छोटी अपनी दुकान चलाए बैठे हैं।
अकेले में आके प्रश्न करते हैं, पूर्णता तो नहीं है। सुनाते क्या हो, क्यों बकते हो इतना सारा ज्ञान? बस जी वो शुरू कराया ना गुरुजी ने कार्य, उन्हीं का कार्य समझ के कर रहे हैं। उनका कार्य समझ के किया होता पूर्णता आ गई होती। उनका कार्य नहीं समझा, अहंकार है, मैं सुनाने वाला, मैं बताने वाला, मैं करने वाला, ये बड़े बंधन है। किसी की सांसारिक माया तो छुड़ा ली जाए, ये माया सतोगुणी ये छुड़ानी और मुश्किल है। भगवान बोलते थे, औरत के घर में बिल्ली मर गई, वो कहीं बाहर गई हुई थी, आई देखा आंगन में बिल्ली मरी पड़ी है। लोगों ने कहा अपशगुन होता है बिल्ली का मरना, इसको कंधे पे उठा ले जा, गंगा जी में बहा के आ। बेचारी ले गई बिल्ली को बहा के, अभी घर पहुंची, आंगन में ऊंट मरा पड़ा था। बिल्ली तो उठा ली, ऊंट कैसे उठाए? एक जो अहंकार संसार में था उसको तो चलो गुरु भी उठा के बिल्ली को फेंके, पर जब यहां आके ये ऊंट मर जाता है ना आंगन में, ये ऊंट उठता ही नहीं। ये बड़ा अहंकार होने पने का। हर व्यक्ति अपनी हस्ती के पीछे हस्ती बना लूं, हस्ती हस्ती बनाई नहीं जाती। जितने भी संत महात्मा महापुरुष हुए उन्होंने हस्ती नहीं बनाई, वो तो मिटते चले गए, दुनिया ने उनको ढूंढ ढांड लिया कहीं से, फिर वो प्रकट हो गए। लेकिन उन्होंने अपने प्रागट्य के लिए कोई कर्म नहीं किया। जो ज्ञान मिटने के लिए मिला, इंसान उससे भी कुछ बन गया। मिटने के लिए मिला था ज्ञान, आपा गंवाने के लिए, पर ज्ञान से भी बड़ा फायदा हो गया। जहां बैठो चार शब्द बोलने आ गए, बड़ा फायदा हो गया है। जो काम करो गुरु को याद कर लो, फायदा हो गया।
कर्म योग हुआ है या अपने स्वार्थ के लिए भगवान को बीच में डाला है? दो बातों में डिफरेंस है। आज एक काम पूरा करना चाहते हैं, हमको ऑर्डर मिल जाए, हमको ऐसा हो जाए, भगवान आप ही हो, आप ही हो, आप ही हो, इसलिए या हर कर्म मेरा भगवत अर्पण है, चाहे वो अपने शरीर की क्रिया ही क्यों ना हो। दो बातों में अंतर है। जब स्वार्थ के लिए ईश्वर को याद कर रहे हो, कर्म योग कभी नहीं होगा। कर्म योग ही तब कहलाता है जब हर कर्म ईश्वर अर्पण होता है। और ऐसा कर्म योगी पुरुष बिल्कुल उसी स्थिति पे आ जाता है जो ज्ञान योग की स्थिति है। लेकिन कर्म योग बने तब ना। आप हर कर्म को काम मान के करते हो, काम है, काम है, काम है। काम तो फिर मतलब सा काम है और वो तुम्हें बांधने वाला है। लेकिन मेन चीज है कर्म योग हो जाए। और कर्म योग कब होता है? जब ये जाना जाता है ईश्वर द्वारा हो रहा है, अहंकार नहीं होता। जब फल की इच्छा नहीं होती, जब कर्म में आसक्ति नहीं होती, जब कर्म को पवित्रता से किया जाता है, जब कर्म को सजगता से किया जाता है, तब कर्म योग कहलाता है। कितने लोगों को आप देखोगे जबानी शुद्ध नहीं, कर्म में शुद्धि कहां से आएगी? हर थोड़ी देर में एक नई स्टेटमेंट, हर थोड़ी देर में एक नया विचार, हर थोड़ी देर में बात बदल गई। इतना जबान जल्दी जल्दी फिरती है, तो ये भी शुद्धि नहीं है, बहुत बड़ी अशुद्धि है। यथार्थ और प्रिय भाषण सुना बहुत है, लेकिन अपने स्वार्थ के लिए इंसान ना यथार्थ बोलता है ना प्रिय बोलता है। बात को बदलता जाएगा, एक एक सेकंड में बदलता जाएगा। ये बात ऐसे पक्की कर दूं, ये बात वैसे, उसके लिए इतना झूठ का सहारा। ऐसा व्यक्ति कर्म योगी नहीं हो सकता। कहते हो आप लोग बरकत नहीं होती, कर्म योगी नहीं बरकत कहां से होगी? जिस चीज में मर्जी हाथ डाल दो। जब तक वाणी की शुद्धि नहीं, कर्म की शुद्धि नहीं, मन की शुद्धि नहीं, इंद्रियों की शुद्धि नहीं, जो कमा रहे हो उसको कहां लगा रहे हो?
हर चीज देखी जाएगी ना, तो कर्म में सजगता भी देखी जाएगी। बेपरवाही का नाम भी कर्म योग नहीं है। बस बेपरवाही कर दी, किसी ने काम सौंप दिया, उसने दोबारा ना पूछा, छोड़ो परे, भूल भाल गए। कैसे भूल गए भाई तुम? कितने लोगों की रहनी आप देखोगे अच्छी नहीं है, तो वो कर्मयोगी नहीं हो सकते हैं, क्योंकि अटेंटिव नहीं है। हमको याद है किसी लड़की ने चेक रख दिया था कहीं, एक आया था, उस दिन भगवान खुद भी 1-1.5 घंटा लेट आए SATSANG, और सारे लोग घर के अंदर बंद। बोले आज चेक ढूंढ के दो कहाँ है। बोले प्रॉब्लम चेक की नहीं है, प्रॉब्लम तुम्हारी लापरवाही की है। कहाँ गई चीज? एक ठिकाना नहीं है चीज रखने का, कभी कहाँ रख दी, कभी कहाँ रख दी, गुम हो गई, गायब चीज। कैसे गायब हो गई घर से चीज? कहाँ चली गई, कौन ले गया? केयरलेसनेस। जो सजग नहीं है उसका भी कर्म योग नहीं हो सकता है। सजगता चाहिए पूरी पूरी। एक जगह हो भाई, ये चीज हम यहाँ, अब पेपर्स ही होते हैं, तुम एक फाइल बनाओ, उसी में लगाओ, वहीं से फाइल उठाओ, पता हो ये फाइल मेरी यहाँ रखी है। रोज 4 कागज गुम होंगे तुम्हारे। क्यों? कोई पर्स की जेब में घुसा दिया, कोई पैंट की जेब में, कोई शर्ट की जेब में, फिर वो धुलने चला गया। देखा अक्सर आदमी लोग चीखते हैं घर में, औरतों देखती नहीं है, कपड़े धो दिए। अब उसको सपना आएगा तूने जेबों में कागज छुपा रखे, पर्चियां थी मेरी पर्चियां, पहले तो 2 नंबर का धंधा पर्चियां, फिर वो मरी पर्चियां कौन सी जेब में घुसी हुई हैं, फिर वो बेचारी धोने वाली पिट गई। पहले तेरे कपड़े पीटे, अब तू उसको पीट। गलती किसकी है? तुम्हारी है। तुमने अपने कपड़ों को पूरी तरह से खाली क्यों नहीं करके रखा? अटेंटिव नहीं। कोई काम बोल दो किसी को, 4 दिन 10 दिन बीत जाए, पूछो मत, काम किया नहीं जी, मुस्कुरा के बोलेंगे नहीं। क्यों?
अरे किसी के पास कुछ भेजना है, हमको फोन आ जाता है, किसको मैगजीन नहीं मिली, किसको अरे मिली कहाँ गई पता नहीं, भेज तो दी थी। वो बिहारी होते हैं ना, वो रिक्शा वाले, वो पान वो खाते रहते गुटखा ऐसे ऐसे करे, सेम टोन लग, पता नहीं भेजी तो थी। अरे भैया भेजी थी कहाँ गई, भेजी तो थी। कोई पर्ची वर्ची कोरियर वाले की कुछ, बस गुटखा खा के मस्त है, राम नाम का गुटखा मिल गया, बड़ा आनंद आ गया, बड़ा सजग तो रहो, आनंद आ गया। मेरा मतलब है एक सेवा भी मिल जाए, वो भी अगर सजगता से नहीं निभती, काहे के भगत हो, क्या कर्मयोगी बनोगे। हंसने जैसी नहीं, महाशर्मिंदगी वाली बात है। शायद हम पहली सीढ़ी के पहला पत्थर भी नहीं छू पाए, जहां से साधना शुरू होती है। विचार किया? चल रहा है, बस काम चल रहा है। दिमाग कहाँ रहता है, क्यों रहता है? अब आप लोग क्या करते हो, अपनी इन भूलों को क्या बना देते हो, ज्ञान की स्थिति। मेरे बताने का मतलब ये है, फिर एक नई होशियारी है। क्या कहेंगे, जो भूल गए ना जिन कामों को, ज्ञान की स्थिति हो गई है शायद। भूल पड़ जाती है ना ज्ञानी को। ज्ञानी को जिस जगत की भूल पड़ी वो जगत तुम्हें अभी सारा याद है। और ज्ञानी जितना सेवा में निपुण है और होशियार है, तुम उसको गवा के कहते हो हम ज्ञानी हो गए। एक ने बोला था गुरुजी को आके, भगवान आज ना दूध जल गया, गिर गया पतीले से बाहर, मैं पता नहीं कौन से ध्यान में खड़ी थी, पता ही नहीं चला। भगवान बोले अगर तू ध्यान में नहीं थी तेरे हाथ पैर क्यों नहीं जले, ये तो सारे सलामत बच गए, खड़ी तो वहीं थी। बोले हमसे ये नाटक मत सुनाया करो आके, कोई गोपी वोपी नहीं हो गए हो तुम। अपनी लापरवाही को स्थिति कहना, ये अपनी ईगो को प्रोटेक्ट करने वाली बात है। स्थिति कुछ नहीं है, मूर्खता है। अभी कहीं SATSANG भी रखा होगा ना, अभी SATSANG पूरा होगा, आज हमको फलाने शहर जाना है, SATSANG कहाँ रखना है, अब डिसीजन होगा क्या? 8 दिन से सो रहे थे, बस वही गुटखा खा के मस्त पड़े थे, याद ही नहीं था कुछ। क्यों? एब्सेंट माइंडेडनेस, होश में नहीं रहते। और ज्ञान कहता है पूर्ण सुजागी, फुल अवेयरनेस।
जो अवेयर नहीं है ना हर समय, ज्ञान की स्थिति कभी नहीं पाएगा। बोलता ज्ञानी हो जाएगा, बहुत अच्छा, लेक्चर पावर बड़ी अच्छी आ जाएगी, लेकिन स्थिति शून्य रहेगी, जागृति नहीं हो पाएगी जो जागना चाहिए। क्योंकि हम लोगों ने कभी गुरु को लापरवाही को ज्ञान कहते सुना ही नहीं। हम लोगों से ज्यादा सजग वो होते थे हर बात के लिए, हर बात के लिए। अगर उनको हमारे पास आना है, 4 दिन पहले बोलते थे एक दिन के लिए आ जा, बैठ के सारी लिस्ट वो बनवाते थे, ये ध्यान रखना, ये अरेंज करना, ये अरेंज करना, ये अरेंज करना, ऐसे करना और ऐसे करना। जिन्होंने कभी किए नहीं अरेंजमेंट्स, उनको सारी नॉलेज। ये सजगता है। जिस जगत को भुलाना था भूले बैठे हैं, पर जो सेवा भगवान ने दी है इसमें तो पूर्ण जागृति से चलते। कहते थे अपना खाना नहाना तो नहीं भूले, सेवा भूल गई, काम भूल गया, जो तुम्हें काम दिया वो तुमको याद नहीं है। एक एक को ऐसे भगवान चोटी से पकड़ लेते थे कि काम पूरा क्यों नहीं है तुम्हारा, अधूरा क्यों है। कितनी बार तो भूल जाता है काम, और पूछोगे ना तुम किसी से तो बोलेंगे कि समय नहीं मिला। सच में समय नहीं मिला या तुम भूल गए थे? ये तो कोई पलट के तुमसे क्वेश्चन नहीं करता। अगर तुमसे पलट के क्वेश्चन किया जाए, क्या जवाब है? तुम्हें एक प्रसाद पहुंचाना है किसी के पास, जिम्मेदारी से पहुंचा, ये तुम्हारी जिम्मेवारी है। अगला तुम्हें फोन करके पूछे उससे पहले तुम्हें चिंता होनी चाहिए कि भगवान का प्रसाद उस तक पहुंचा, पता नहीं किस संकल्प से भेज रहे हैं, क्यों याद कर रहे हैं। जब हम दादा भगवान की बात सुनते हैं कि एक दिन रात को 8 बजे टैक्सी करके दादर स्टेशन गए लेटर पोस्ट करने। अरे दादा 40 रुपया खर्च करके हम ये 5 रुपए का लिफाफा पोस्ट करने जा रहे हैं। हाँ, क्यों? बोला पता नहीं कोई मरने वाला हो, मेरी चिट्ठी उसको जीवन दे देगी, जल्दी पहुंचे। कभी विचार किया? पता नहीं किसी के पास समय से कोई चीज पहुंचे, वो कौन सी विपत्ति से बच जाए।
बस आंख कान मुख मूंद के नाम निरंजन ले, ये याद है तुम्हें। जाओ हिमालय की चोटी पे चढ़ जाओ, इतनी बर्फ होएगी अपने आप आंख कान मुंह सब बंद हो जाएगा। जब और चीजों का होश रह सकता है, टहल में टिड़ंदो, भगवान बातें बताते थे, जैसे वो गाता है ना, अमर है जी ये किए इंदो, ये सांग फकीरी ये जो चौसरे किए थींदो। पूछता है मां से कि मैं जो ये फकीरी वेश पहनने जा रहा हूं ये सफल कैसे हुए, चौसरे किए थींदो। तो माँ सारी बातें बताती है, उसमें उसको कहती है टहल में टिड़ंदो, टहल में माना सेवा में एकदम सुजाग होके खड़ा रहे। हनुमान जी जैसी भक्ति किसी की नहीं हुई आज तक, लेकिन फिर भी वो परम सुजाग है। तुम बातें करते हो खाली, फिर अपनी भूल को प्रोटेक्ट करते हो ये कह के कि बस मैं ज्ञान में इतना गुम रहता हूं ना। कोई ज्ञान में गुम नहीं रहते। जिस दिन मान अपमान लग जाता है, कोई बात मन के विपरीत हो जाए और कंट्रोल नहीं होता, उस दिन ये मस्ती कहाँ जाती है। जब दो दो दिन मुंह फूल जाता है, तब ये गुमपना कहाँ जाता है। गुम तो वहां होना चाहिए कि पता ही नहीं चला कोई बात हुई भी थी, वहां तो पूरा होश है। इसने ये कहा, उसने वो किया, इसने ये कर दिया, सारा सारा होश बना पड़ा। किसी की भूल होवे, मजाल है तुम उसको शांति से भुला सको ना। गलती है अगले की, गड़बड़ कर दी है उसने, ऐसा कर दिया है, देख लो आपको जैसे करना कर लो। अब कहां गई मस्ती, क्यों इतना जतला रहे हो? हो गई किसी से भूल, उसको सही कर लो। नहीं, अच्छा काम नहीं करता फलाना, अच्छी सेवा नहीं करता, ध्यान से नहीं करता, अटेंटिव नहीं रहता, मेरा काम बढ़ा दिया। फिर ये सब कहां से निकल के आता?
अगर हम ये कहते हैं कि हमको बस नशा है भगवान का, भूल पड़ गई मस्ती में, तो अब मस्ती कहाँ गई? जरा सी किसी का पैर पड़ गया तेरी पूंछ पे, अब तो तुम दौड़े काटने उसको। तो ये भी नहीं कह सकते। असल बात ये है, स्वभाव में लापरवाही है और कबूलना नहीं चाहते, इसीलिए तरह तरह के आवरण उसके ऊपर डालते रहते हैं। ये भी तो एक अहंकार है, अपनी भूल को ना मानना, भूल मानने में अपना अपमान समझना, झुक जाना, ये सब अहंकार है। मैं कैसे झुक जाऊं? मैं अगर मान लूं मैं गलत हूं, फिर सब मेरे लिए क्या सोचेंगे? क्या ये अहंकार नहीं है? जो कबूल नहीं करने देता, झुकने नहीं देता, मिटने नहीं देता, गंवाने नहीं देता अपने को, ये सब भी तो अहंकार है। उसको गुम करो। हर एक व्यक्ति अंदर एक सोच बना के बैठा है, I am right, I know. जब I am right तो दूसरे रॉन्ग दिखेंगे ही दिखेंगे। और जिस दिन ये मुसीबत अंदर आ गई, I know, अब ये आपको किसी को रिसीव नहीं करने देगी। भगवान बताते थे, समझो एक काम तुम्हें अपने तरीके से करना आता है। एग्जाम्पल देते थे भी, समझो हैंकी फोल्ड किया तुमने, तुम्हें अपने तरीके से फोल्ड करना आता है। कोई कहता है ऐसे नहीं, इसको ऐसे भी फोल्ड कर लो और अच्छा लगता है। अब तुम्हें तो आता ही है अपने वाला, तो तुम कहोगे रहने दे रहने दे मुझे आता है, जिंदगी बीत गई मेरी रुमाल लपेटते हुए, तुम आज मेरे को सिखाने आए हो। कहते थे एक दूसरा गुण सीख लो, क्या जाएगा। अगर अगला तुम्हें सिखा रहा है, सब्जी एक तुम्हें अपने तरीके से बनानी आती है, कोई कहता है नहीं इसको ऐसे बना सकते हैं, सीख लो, तेरे को दो तरह से बनानी आ जाएगी। पर जब अंदर होता है ना I know, चुप कर चुप कर मुझे आता है। और हालत फिर लास्ट में ऐसों की क्या होती है? ऐसों की हालत ये होती है कि एक औरत थी, उसने बनानी थी खीर। अब अंदर तो अभिमान है, मुझे आती है, ये नहीं दिखाना कि मैं नहीं जानता हूं, सबको शो करना है, लेकिन कॉन्फिडेंस भी पूरा नहीं। सास को कहती है खीर तो मुझे बनानी आती है, आप बता दो आपके यहाँ कैसे बनाते हैं, वैसी बना दूं ताकि सब अच्छे से खा लें। अब सास भी थी अनुभवी, समझ गई काम नहीं आता। वो बताती गई बताती गई और ये करती गई। सास समझ गई कि एक स्टेप भी नहीं आ रहा है, इसका मतलब खीर बनानी आती नहीं। जब सारी खीर तैयार हो गई, कहती अब क्या करना है? सास ने बोला वो चूल्हे से राख निकाल के ना ऊपर बुरक देनी है। उसको इतनी भी अक्ल नहीं थी कि खीर में राख नहीं होती, खाई कई बार थी, लेकिन ये नहीं पता था खीर में राख नहीं डलती। उसको लगा जो वो टेस्ट आता है काजू बादाम का, शायद ये राख का ही होता होगा। सारी मेहनत करके खीर बना के खूब सारी राख लेके ऊपर अच्छी तरह से डाल दी। कहते थे ये होते हैं अभिमानी लोग। अरे अगर तुम्हें कुछ नहीं आता पहले तो सीखने में कभी झुको ही नहीं, बोलो कोई बात नहीं, कोई सिखा रहा है ना, बोलो कोई बात नहीं, सिखा दो, मुझे नहीं आता। मान लो तुम्हें अपने तरीके से कोई काम करने आता भी है तो भी कोई बता रहा है, उसके अकॉर्डिंग कर लो। कितने लोगों को हम भी देखते हैं, 100 तरीके बता लो, चलेंगे अपनी चाल, और अगर उनकी चाल थोड़ी सी यूं करवा दो, मूड ऑफ, मुझे ये ठीक लग रहा है तो क्या हुआ, किसी की समझ लेके चल पड़ो। बस वही बात है, मन है बुद्धूराम, अपनी समझ है नहीं, गुरु की लेनी नहीं, परेशानी ये है। तो ये दो बीमारियां, I know and I am right, ये इंसान को जिंदगी में कहीं सफल नहीं होने देते। अगर ये दो रोग निकल जाए ना जीवन से, जो मन कहता है मैं जानता हूं, मैं ठीक हूं, अगर ये दो रोग निकल जाएं तो बहुत कुछ कर सकता है, बहुत कुछ धारण कर सकता है। इवन देखो गुरु के वचन पे भी ना मन अंदर कहता रहेगा। मान लो गुरु तुम्हें कहे अच्छा तुम 4 दिन छोड़ के निकलो, अच्छा तुम ऐसे करो, इनको क्या पता, इनको कोई घर गृहस्थी है, इनको कोई बिजनेस है। अंदर मन गुरु के लिए भी कुड़कुड़ाता रहता है। तो है ना तुम्हें अहंकार, I am right, I know, ये क्या जानते हैं, मैं जानता हूं। जिन्होंने सृष्टि बनाई वो कुछ नहीं जानते।
तू दो बच्चे पैदा करके एक बीवी लेके सब कुछ जानता है, दो खिलौने खोलने वाले गुड्डे गुड़िया से खेलने वाली लड़की सब कुछ जानती है, माँ को कोई अकल नहीं है। ये है अभिमान। I know. तो ये आई जहां आ गई ना, मुसीबत खड़ी कर देती है ये। इसीलिए गुरु कहता है इस आई को माइनस करो। असल में तो हम यहां पर मिटने आते हैं, मिटना सीखने आते हैं, पर हम यहां आके भी बन बैठते हैं कुछ ना कुछ, कोई ना कोई मैं यहां भी आ जाती है, कोई ना कोई अहंकार यहां भी घेर लेता है। कहीं रहते हो, उठते हो, बैठते हो, समझदारी से काम करो। हम लोग शुरू में जब जाते थे ना, तब ये जगह नहीं बनी हुई थी अपनी, तो गुरुजी हमें घरों में ही रहाते थे। अब किसी के घर महीना रहे, किसी के घर दो भी रहे, महीनों के हिसाब से रहते थे। पर भगवान कहते थे अगलों को इतनी सी शिकायत ना हो, सजग होके जियो। कमरे से निकलो लाइट ऑफ कर दो, बाथरूम से निकलो नल ठीक से बंद करके निकलो, सफाई करके निकलो। सुबह उठते ही अपनी चादर तहाओ, अगलों के पलंग की चादर सीधी करो। सफाई के लिए वो ना कहें, चुपचाप झाड़ू उठा के लगा दो, पोछा लगा दो, अपना कमरा क्लीन कर दो। रात को भी हम लोग देर से पहुंचते थे जहां रहते थे, जाके खाना खाते थे, बोलते थे अगलों को बोलो आप लेट जाइए, हम अपने आप खा लेंगे। फिर बर्तन वर्तन सब करके अगले की किचन भी समेट के सो। ये कॉमन सेंस की बातें सिखाई जाती थी। तुम्हारी रहनी क्या है, किसी को क्यों टोकना पड़ता है तुम्हें? क्योंकि इतनी लापरवाहियां हैं स्वभाव में। लाइट जल रही है तो जलती छोड़ दी। अपनी चीज समझ के अगर वरतो तो तुम कहीं भी फिट हो, पर जब अपना समझ के नहीं रहोगे, नहीं वरतोगे, कहीं भी फिट नहीं हो पाओगे। मूर्खता है ये, ज्ञान नहीं है। समझदारी होनी चाहिए।
हॉल में भी हम लोग बैठते थे ना, भगवान बोलते थे जितने पोर्शन में बैठे हो बस वहीं की एक ट्यूबलाइट जला लो। शाम के SATSANG होते थे तो भी हम लोग कम लाइट्स यूज करते थे, थोड़ी लाइट में एक साइड में बैठ गए, इतने ही लोग हैं बस, बहुत है, वेस्टेज क्यों? एक तो कोई तुम्हें रहाए, तुम्हारी सेवा करे, ऊपर से तुम्हारी वेस्टेज भी सही है। फिर कोई टोक देगा तो बुरा भी बड़ी जल्दी लग जाएगा, मुझे टोक दिया, मुझे ऐसा कह दिया। तो अगर तुम्हारी जेब से खर्च हो रहा हो तब तुम्हें भी पता चले, तो नाजायज फायदा उठाने वाली बात हुई ना। फिर जब किसी से नाजायज फायदा उठाओगे तो हर कोई तुमसे तंग आएगा। लेकिन अभिमान भरा पड़ा, मुझे कोई टोके ना, मुझे कोई कहे ना। अगर इतना ही तुम्हें बुरा लगता है किसी का टोकना, तो अपनी रहनी परफेक्ट बनाओ, आचरण परफेक्ट करो, कोई बोलने लायक ही ना हो। कई लोग आते थे, भगवान घर में क्रोध करते हैं। भगवान कहते थे मुझे एक बात बताओ, कोई अगले को कारण मिलता होगा ना क्रोध करने का। अगर तुम्हारी रहनी परफेक्ट हो, अब अगले को जाना है 8 बजे, तुम 7:45 नाश्ता रखो टेबल पे, तुम नाश्ता जब 8:15 लगाओगी तो गाली खाओगे, फिर बोलोगे क्रोध करता है, तुम्हें नहीं पता उसने 8 बजे जाना है, 7:45 नाश्ता टेबल पे रख दो, खत्म बात। मौका क्यों मिले? किसी को पता है घर में हम देर से पहुंचेंगे डांट पड़ेगी, तुम्हें लगा SATSANG देर से खत्म हुआ है, भजन से पहले भाग जाओ अपना, अपने घर का हिसाब तुम जानते हो। जिसकी रहनी सही नहीं वहां गड़बड़ है। घर वालों को भी मौके तुम लोग देते, हम लोगों को तो अपने घर में ही छोटेपन से कभी किसी ने नहीं टोका था, खुद ही सजग रहते थे। लाइट पंखा आज भी आदत है, रूम से बाहर निकलने लगते हैं अपनी लाइट्स ऑफ कर देते हैं कि जब हम बैठे नहीं है लाइट्स क्यों जल रही हैं फालतू। सीधी बात है, जब अपनी रहनी सही होती है तो किसी को बोलना नहीं पड़ता। और मान लो कभी किसी ने बोला टोका तो भी इतनी निर्माणता हो, सॉरी बोलो और तुरंत उस बात को सही कर दो और आगे रिपीट ना करो।
ये अभिमान है सारा, होना पना। ये पहले गलतियां करवाता है, फिर कबूल नहीं करने देता, फिर कोई कुछ कह दे तो बड़ी जल्दी बुरा भी मान लेना। मूड ऑफ हो गई मेरी, मूड ऑफ हो गई। इतना तो अपने आप को समझते हो, विचार करके रहो, गुरु के पास भी शर्मिंदा होकर के रहो कि दिया कुछ मैंने नहीं, लिया ही लिया है। सेवा भी हम ले रहे हैं, खा भी हम रहे हैं, फिर हम ऐंठ के कैसे रह सकते हैं? झुक के रहना, निर्माणता से रहना। मतां पाण खे लजाई, मतां गुरु खे लजाई, गाल थई औखी मतां चर्चो भाई। बल्कि इस तरीके का आचरण रखो, गुरु को भी ना सुनना पड़े तुम्हारे कारण, कहीं उनकी भी बेइज्जती ना करवा देना, उनको ही ना मुंह चढ़ के कोई कहे इसकी रहनी अच्छी नहीं। तो चारों तरफ से पहचानो अपने अहंकार को और फिर उसको निवृत्त करो। तो जैसे कर्तापना एक ब्रांच है ना, ऐसे ही इतनी सारी ब्रांचेज हैं इस अहंकार की। इसीलिए होना पना गुम कर दो।